हेलो फ्रेंड्स ये एक लेटेस न्यूस आई है रिगार्दिंग इवी एम एन वीवी पैट ट्रिब्यून में आई है ये न्यूस आज और इस न्यूस में क्या लिखा गया है कि जो आपोजिशन पार्टी से वो ये मांग कर रही हैं कि जो फिफ्टी परसंट जो रिजल्ट्स है न इलेक्शन्स के जो आते हैं इवी एम से उनको वी वी पैट से मैच किया जाए ट्रिब्यून में 5 February को प्रेंट वी है ये उसकी यूट्यूब भी वी वीडियो एक अवेलेबल है यूनाइट अपोजिशन तोडेंग पिटिशन एलेक्शन कमिशन फर मैचिंग इविम रिजल्ट्स पेपर ट्रेल्स इन फिफ्टी परसंट केसे इंसेट अव एक्जिस्टिंग 2.5 परसंट अब क्या है न कि अब तक तो 2.5 परसंट ही मैच करते थे जो रिजल्ट आता था ना तो 2.5 मशीन यानि सो अगर मशीन लगी है तो 2.5 यानि धाई मशीनों में चेक होगा मैच करके देखा जाएगा तो 21 उपोजीशन पार्टी के जो लीडर है राहूल गांदी शरत पवार एन चंदर बाबु नाइडू और भी अनेक नेता हैं उन्होंने कहा कि अगर 100 परसंट नहीं काउंट करते न तो कम से कम 50 परसंट जरूर करें वो कह रहे हैं कि एलेक्ट्रोनिक शुड़ हैपन मेंडेटरी न ओल काउंटिंग जो री चेकिंग तो सब में होनी चाहिए लेकिन 50 परसंट में तो कम से कम उनों धाई परसंट तो बहुत कम है तक ही जो है अब यह देखते हैं वीडियो खोल करके यूट्यूब की क्या कह रहे हैं प्रहिए बहुत तो तो इसमें आवाज तो इतनी क्लियर नहीं आई है आवाज तो इतनी क्लियर नहीं आई है लेकिन ये नियूस बड़ी इंपॉर्टन्ट है क्योंकि अगर बीबी पैट अगर मशीन लगाई गई है तो उसको मीनिंग तो होना चाहिए ना उसे मैच तो करवाए जाए कि वाकी जो मतलब वो ठीक से परफॉर्म कर रही है और इतना भी क्या है कि टाइम नहीं है हंडेड परसंट में काउंट होना चाहिए फिफ्टी परसंट भी क्यों और एक और बड़ी मज़े की बात ये है कि सारी अपोजिशन पार्टिस चाह रही है कि या तो बैलेट से पेपर वोटिंग हो या पीवी पैट काउंटिंग हो बस एक पार्टी है जो नहीं चाहरी व इससे कोई क्या समझेगा लोगतांत्र है तो लोगत कर वोटिंग को तो इमांदर बनाना नहीं पड़ेगा तो यह आज की ट्रिबियून है और यह भी मानना पड़ेगा कि चलो और रिपोर्टिंग कर दी ए ट्रिबियून ने वरना एवीम का चल वैसे कोई नाम लेते भी रहा है और इसलिए सब पार्टियों ने एकटे जाके पेटिशन किया है कहीं एक पार्टी ना टार्गेट हो जाए तो यह आज की तारीक में और मैं तो यह समझता हूं कि इन चीजों के चलते शायद कोई की MP बनने को राजी भी नहों एलेक्शन खड़े होकर होने को राजी नहों आमादी पार्टी के जैसे नेता अर्विंद के जिए घर जाके किसी को कहें कि भाई तो टिकट ले ले और एलेक्शन लड़ ले मेरे क्याद से वो तब ना लड़े क्यों सारा सिस्टम उसके अगेंस्ट होएं ऐसा कौन चाहिए गाउर टाक्स misery में में अभी में में अ जितने में में सारे उसके अगेंस्ट हो जाएं और फिर कोई व्रोसा नहीं है किस्टम election का चैसे करेगा के नहीं करेगा तो तो बड़ा मुश्किल है नहीं है वैसे भी देखो election में नहीं है पर यह हमारी लुद्हणा सीट है इसको कोई पता नहीं है कौन किस party के खड़ा हो रहा है उसना तो तब हो ना पता तो हो कि भी इमानदारी से काम होगा ये भी बड़ा है चलो कि ट्रिव्यूर ने इसको रिपोर्ट किया है तो चलो देखते हैं आगे क्या होता है सुनने के लिए भाई धन्यवाद